स्वागत है दोस्तों आप लोगों का मेरे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि इंडिया में 125 सीसी की पांच सबसे अच्छी बाइक कौन सी आती है, आपको कौन सी खरीदनी चाहिए, कौन सी नहीं खरीदनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में जो मैंने पांच बाइकों को रखा है, मैं उनका प्राइस बताऊंगा, माइलेज के बारे में बताऊंगा, फीचर्स के बारे में बताऊंगा, इंजन के बारे में बताऊंगा। इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको कौन सी गाड़ी खरीदनी चाहिए, कौन सी नहीं खरीदनी चाहिए। अगर आप 125 सीसी की कोई भी बाइक खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी हो सकता है, तो वीडियो को पूरा देखिए। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इस लिस्ट में आने वाली पहले नंबर की गाड़ी से। तो जो पहले नंबर पर गाड़ी आती है वो है बजाज की तरफ से, Bajaj Pulsar N S one twenty five. ये 2024 वाला वेरिएंट है, इसमें काफ़ी सारे अपडेट किए गए हैं। बात करें इस गाड़ी के प्राइस की तो इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख एक हज़ार रुपये पड़ जाएगा। ऑन रोड गाड़ी आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगी। इस गाड़ी में 124 सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 12 पी एस की पावर प्रोड्यूस करता है और 11 एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन। 12 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, 50 प्लस की माइलेज मिल जाती है, 5 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है, 120 प्लस की टॉप स्पीड मिल जाती है, फुल डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है, फुल एलईडी हेडलाइट मिल जाती है, दोनों तरफ डीआरएल्स मिल जाते हैं, एलईडी में टेल लाइट मिल जाती है। तो काफ़ी सारे अपडेट किए गए हैं इस गाड़ी में, इस वजह से इस गाड़ी को नंबर एक पर रखा है। बात करें लिस्ट में नंबर दूसरे पर आने वाली गाड़ी की तो वो है हीरो की तरफ से हीरो एक्सट्रीम 125 आर. इस गाड़ी के प्राइस की बात करें तो एक लाख रुपए एक्स शोरूम पड़ जाएगा। ऑन रोड ये गाड़ी आपको एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगी। एक सौ चौबीस सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 11.50 पी एस की पावर प्रोड्यूस करता है और 10.5 एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन। 10 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, 60 प्लस की माइलेज मिल जाती है, 5 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है, 115 की टॉप स्पीड मिल जाती है जो कि ठीक ठाक है, फुल एलईडी हेडलाइट मिल जाती है, डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं जिसकी आपको ज़रूरत होती है। बात करें इस लिस्ट में नंबर तीन पर आने वाली गाड़ी की तो वो आती है बजाज की तरफ से, Bajaj Pulsar N one twenty five. इसे कंपनी ने अक्टूबर में ही लॉन्च किया है। बात करें इस गाड़ी के प्राइस की तो इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस अट्ठानवे हज़ार रुपये पड़ जाएगा। ऑन रोड ये गाड़ी आपको एक लाख चौदह हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगी। 124 सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 12 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और 11 एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन। साढ़े नौ लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, 60 प्लस की माइलेज मिल जाती है, 5 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है, 110 प्लस की टॉप स्पीड मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा है। बात करें इस लिस्ट में चौथे नंबर पर आने वाली गाड़ी की तो वो आती है टीवीएस की तरफ से, टीवीएस राइडर 125। बात करें इस गाड़ी के प्राइस की तो इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख तीन हज़ार रुपये पड़ जाएगा। ऑन रोड ये गाड़ी आपको एक लाख बाईस हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगी। 124 सीसी का single cylinder four stroke two valve oil cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 11.40 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और 11.2 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन।
दस लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, सिक्सटी प्लस की माइलेज मिल जाती है, फाइव स्पीड गियरबॉक्स मिल जाता है, हंड्रेड प्लस की टॉप स्पीड मिल जाती है। इसके बाद बात करें इस लिस्ट में आने वाली पाँचवें नंबर की गाड़ी की, तो वो आती है होंडा की तरफ से होंडा एस पी वन इस गाड़ी के प्राइस की बात करें तो इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस नब्बे हज़ार पाँच सौ रुपये पड़ जाएगा। ऑन रोड गाड़ी आपको एक लाख पाँच हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगी। इस गाड़ी में एक सौ चौबीस सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो ten point eighty seven P S की पावर प्रोड्यूस करता है और 10.9 एन का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ये इंजन 11 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, 60 प्लस की माइलेज मिल जाती है, फाइव स्पीड गियरबॉक्स मिल जाता है, 110 प्लस की टॉप स्पीड मिल जाती है, फुल एलईडी हेडलाइट मिल जाती है, डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है, सिंगल सीट मिल जाती है। तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर भी आपको मिलने वाली हैं। सबसे लास्ट में बात करते हैं कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। तो दोस्तों सीधी सी बात है कि अगर आपका बजट एक लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास है तो आप एन एस की तरफ जा सकते हैं, राइडर की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर आपका बजट एक लाख पाँच हज़ार रुपये के आसपास है तो आप Honda S P one twenty five की तरफ जा सकते हैं। इसमें भी आपको सारी ज़रूरत की चीज़ें मिल जाती हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।